So good evening friends, welcome to my channel EDWARD's WING and JKPSC prosecuting officer का रिज़ल्ट जो है वो डिक्लेयर कर दिया गया है जेकेपीएससी की तरफ से। मैंने कुछ uh, दिन पहले वीडियो चढ़ाई थी जिसमें कुछ अपडेट्स थी एंड उसमें ये बताया गया था कि आपका जो प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर का जो रिज़ल्ट है, पीओ का रिज़ल्ट, हमने बोला था कि फर्स्ट या सेकंड वीक जो है उसमें फर्स्ट या सेकंड वीक जो सितंबर की है उसमें होने वाला है और आज चौदह तारीख है और सेकंड वीक का आखिरी दिन है और प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर का रिजल्ट जो है वो आपका डिक्लेयर हो गया है। और उसके बाद जेके एस मेंस का जो रिज़ल्ट था 2021 का जो जेके एस मेंस का रिज़ल्ट है वो भी अभी आना बाकी है और पीओ का रिज़ल्ट क्योंकि हो गया है तो अच्छी खबर है जेकेएस मेंस के एस्पायरेंट्स के लिए भी, क्योंकि यही पहला रिज़ल्ट जो है अड़का हुआ था, इसी के बाद आपका रिज़ल्ट होना था, यानी जब तक ये रिज़ल्ट नहीं होता था तो आपका रिज़ल्ट नहीं हो सकता था। तो इस रिज़ल्ट पर क्योंकि पहले फोकस किया गया था और क्योंकि अब ये रिज़ल्ट डिक्लेयर हो गया है, अब जेकेएस मेंस के जो एस्पायरेंट्स हैं उनका रिज़ल्ट भी हम कहेंगे ज़्यादा दूर नहीं है। और उस नोटिफिकेशन में, उस वीडियो में मैंने ये भी कहा था कि पीओ के रिज़ल्ट जो है वो फर्स्ट और सेकंड वीक में होगा और साथ में ये कहा था कि मेंस का रिज़ल्ट आपका जो है ये एंडिंग जो है, एंडिंग सितंबर जो है उसमें आपको देखने को मिलेगा, यानी फोर्थ वीक के अराउंड अराउंड जो है फोर्थ वीक में आपको अपना रिजल्ट जो है वो देखने को मिल सकता है। तो आइए देखते हैं प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर की जो लिस्ट आई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेंस का रिजल्ट है और ये एनेक्सर ए में लिस्ट जो है दी गई है जो बच्चे क्वालिफाई हुए हैं और इनका पर्सनैलिटी टेस्ट बहुत जल्दी हो रहा है। पर्सनैलिटी टेस्ट, टेस्ट अगर आप देखोगे 28 सितंबर से इनका पर्सनैलिटी टेस्ट जो है वो शुरू हो रहा है, यानी इनको सिर्फ 14 दिन का वक्त दिया गया है, जिसके लिए इनके एडमिट कार्ड जो हैं वो लगभग 22 सितंबर से आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे, जिनका 28 सितंबर से इंटरव्यू होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे एनेक्सर ए में ये लिस्ट है, लगभग जो बच्चे पीओ के लिए क्वालिफाइड हुए हैं लगभग आप देख सकते हैं तो 204 बच्चे जो हैं अभी इसमें जो हैं वो क्वालिफाइड किए गए हैं, जो कि आगे इंटरव्यू के लिए आएंगे। ठीक है, ये डीएफ फॉर्म जो है इनको भरकर देना है, इन्हीं दिनों में देना है। डीएफ फॉर्म यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और जेकेपीएससी के ऑफिस में जाकर आपको ये सबमिट करवाना है। तो all the best on the, बहुत बहुत मुबारकबाद जिनका मेंस हुआ है और JKAS mains aspirant जो है उनका रिजल्ट भी अब बहुत जल्दी आने वाला है। तो आपको भी ऑल the best and देखते हैं क्या बनता है।